वैसे इन दिनों ये जो मौसम महरबान हुआ ना दिल्ली NCR में बस पूछे मतलब की आज मौसम सॉरी गनेश जी I would love to sing for you but the fact remains कि मैं नहीं गाना गा सकती तो आपको हमें आपको बता देती हूँ कि मौसम का जादू मेरे ख्याल से परी और राजी पर भी चल रहा है तब ही तो बरसो बाद इन दोनों का रोमैंस देखने को मिल रहा है जबान खामोश हो सकती है लेगन आखों से बारवती अपना सच नहीं चुपा सकती वो भी राजीव के सामने क्यूंकि जब भी दोनों आमने सामने होते हैं तब इनकी जबान खामोश और वहां चजबात लवजों की भाशा बोलने लगते हैं इनका प्यार ही इनके रिष्टे की नीव है इसलिए तो पारवती खुद को कितना भी छुपाने के कोशिश करें कि वो परी नहीं पारवती है वो छुप नहीं सकता अब देखिए कैसे पुलिस स्टेशन के बाहर जब दोनों की मुलाकात हुई तब भी पारवती को समझ नहीं आया कि भला आप वो क्या करें लेकिन राजीव को अब पूरा यकीन हो चला है कि ये पारवती उसकी परी है पारवती जब अपनी कार से घर जाना चाहती है तब राजीव उसे जबदस्ती अपनी कार में बिठा लेता है ताकि वो परी को घर डॉप कर दे उसकी वज़ा ये है कि परी सही सलामत घर पहुंच जाए लेकिन मौसम की साजिश देखिए कि कैसे आगे जाकर राजीव की गाड़ी खराब हो जाती है और इसी वीच बारिश का संकेत भी आ जाता है क्योंकि तेज हवाओने ये हिंट दे दिया है कि मौसम राजीव और परी के साथ कोई ना कोई साजिश जरूर रचने वाला है आगे ऐसी सिचुएशन हो जाती कि हमारी गाड़ी खराब हो जाती है और उसमें बहुत कुछ चीजे होती है बारिश आ जाती है फिर बारिश तो अपना खेल कर दे थी है कुछ जो आपको देखने मिलेगा काफी cute moments, काफी romantic moments जो usually नहीं होते है बारिश नहीं ये चीज़ कर दी थैंक्स तो बारिश अब किसी ना किसी बहाने तो दर्शकों को राजी वो परी का रुमैंस तो देखने को मिलेगा ही क्योंकि अब दोनों के दिल में एक दूसरे के लिए प्यार जाग उठा है जब दोनों साथ है तो भला नीती से डर्ने की क्या बात है अब तो विक्रम भी परी के सामने अच्छा बनने की कोशिश कर रहा है लेकिन एक ना एक दिन सबका परदा उठना ही है एविपी न्यूज सिपोर्ट एविपी न्यूज आपको रखे आगे